Hello my dear students, I am your educator and facilitator प्रतिभायादव प्राइमरी स्कूल चौरादेव ब्लोग पुआर का डिस्टेक सहारनपूर Students, today we learn about the topic our family तो प्यारे बच्चों, आज हम जानेंगे परिवार के बारे में Students, we all live with our family तो प्यारे बच्चों, हम सभी अपने परिवार के साथ रहते हैं The people who live together in a house are called family members Like mother, father, grandparents, uncle, aunt, brother, sister and cousins तो प्यारे बच्चों, वो सभी लोग जो की एक घर में एक साथ रहते हैं वे सभी परिवार के सदस्य होते हैं जैसे माता-पिता, हमारे दादी-बाबा, चाचा-चाची, ताउजी-ताईजी, बुआजी, भाई, बहन और उनके बच्चे तो प्यारे बच्चों, दो तरीके के परिवार होते हैं एक तो होता है सामुहिक परिवार या फिर बड़ा परिवार और दूसरा एकल परिवार या छोटा परिवार तो चलिए अब जानते हैं कि ये दोनों तरीके के परिवार कैसे होते हैं तो प्यारे बच्चों, सामुहिक परिवार यानि कि जो बड़ा परिवार होता है उसमें हमारे दादी जी, दादा जी, मम्मी पापा जी और हमारे ताउ जी, ताई जी, चाचा जी, चाची जी, बुआ जी और उनके बच्चे सभी लोग साथ में रहते हैं दूसरा परिवार होता है बच्चों, एकल परिवार या फिर छोटा परिवार जिसमें सिर्फ माता पिता और उनके बच्चे साथ में रहते हैं Now students, I think you understand about families, now tell me about some questions, how many members are there in your family, आपके परिवार में कुल कितने सदस्य हैं Question number 2 is, is your family, is a joint family or a nuclear family, आपका परिवार सामुहिक परिवार है या फिर एकल परिवार है Students, you can also make a family tree like this in which you paste the pictures of your family members and write their names तो प्यारे बच्चो इस तरीके से आप अपने घर का family का एक tree बना सकते हैं जिसमें आपको अपने परिवार के सदस्यों की photo को चिपका करके आप उनके नाम लिखे Now students, this is all about our topic, our family. Now thank you very much. Keep learning and for more videos, please like, share and subscribe my channel. Goodbye.